आज की वीडियो में मैं अपने माइन कॉप वर्ल्ड में एक और डायमंड बिकन बनाने वाला दमस्थ पर क्यासी नहीं कि मैं डायमंड बना दूंगा इसली बना दूंगा इन्यों चुटकियों में चुटकी चुटकी बजने में क्योंकि मेरे पास अल्डेडी अल्मस्थ डबल स्टैक ब्लॉक ऑप डायमंड है और जो जमीन पर पड़े हैं वह भी मैं यूज कर सकता हूं यह जमीन पर दिख रहे हैं तो मैं इसली हो जाएगा यह ज्यादा मुझे हार्ड नहीं पड़ेगा पर मैं यहां के बीकन उठाकर और यहां का डायमंड बना लूँगा पर फिर मजा निया आइगा इसली कि एक नहें बीकन बनाऊं और नहां विदर को मारूं विदर तो नहां पिर जाकर एक अच्छा बीकन मनाते हैं चलो देखता हूं पहले मायनिक पे चलते हैं पहले दिखा लेता हूं कि कितना मेरा पास डाइमन ब्लॉक है मेरे पास 64 प्लस 64 128 प्लस 5 इकल्स 133 है 133 है और मेरे को चाहिए 164 तो मतलब कि 31 के आसपास और चाहिए मझे डामंड ब्लॉक तो 31 इंटु 64 कितना आएगा नहीं नहीं करना होगा है 31 इंटु 9 अल्मस्ट 275 इंटी सिक्स सेवन्टी नाइव डिवाइड बाई 64 अल्मस्ट चार साढ़े चार स्टैक तक डामंड और चाहिए मुझे अपना पूरा डामंड बिकन कंप्लिट करने में तो चलो माइनिंग पर चलते हैं यह तो यादी होगा ना यहाँ पर ही मैंने अपने 1000 एक्सपी किये थे ला चिकल ले ले लेता हूं और गाम करता हूं यही से माइनिंग पर चलता हूं सिधा माइनस 58 क्या अपना लग यार सबसे ओसम होता है इससे बेस्ट लग मैंने किसी का नहीं देगा सीधा डायमंड पर हागे लेखा हूं हूं और भी है वाँ सीधे ग्यारा डायमंड ओके लिटल मैं कभ से माइन कर रहा हूं मुझे अभी नहीं मिले कभी नहीं मिला आप मिला जाकर देख़ू दो बहुत और मिले कितना ठाय होंगे यार डायमंड रही दिगे मुझे ओके और मिले थोड़े बहुत क्या अलग है यार खली एक नहीं हो न जी है और यहां गंटो माइन करने के बाद मेरे दिमाग में एक मस्त आइडिया आया कि अब मैं विदर से ही माइन कराता हूं मैंने एक लंबी के बनाई सिंपल और फिर विदर को स्पॉन कर दिया तो दिखते कि मैं कैसे काम करा सकते हैं विदर से वह जब होता है इसकी हाफ हैल्फ चली जाती तो वह बहुत तगड़ी माइन करता है लेटली आजबाज को सारे एरिया खतब कर देता है अभी तो कुछ नहीं और हाँ मैं नाइट विजन पीना भूल गया था तो पहले मैं इसको थोड़ा बहुत हीट मारता हूं और थोड़ी पूझत मारने के बाद फिर में नाइट विजन पीता हूं तक कि दिखे अंधेरे में तीर मार रहा कभी-कभी नहीं लगता है कावत सही होती है पर अंधेरे में तीर मारना नहीं आना चाहिए नहीं मारता मैं और हाँ फिर मैं इसको जितना हो सेको तना मारने लगा इजी और इसकी काफी हल्थ डाउन हो गई थी लिटरी बहुं लिटरी ओपी थी पावर फाइब की चार-पांच में नीचे आ गया है अब मझे लेते हैं देखो भाई साहब और मेरे काफी डाइमेंस रिवील की यह अच्छा लगा मुझे काफी डाइमेंस रिवील कर द अब ग्रेंबल आगे तो वह तो मैं बाच गया सवल नहीं उसके मार सकता था और यह रहा डाइमेंड बहुत सही है फिर मैंने सुचे यार जया तब बचा नहीं आया या फोई निक खतम करते हैं एक यह मारा वह तो ग्रीपर फट गया तो उसने मार दिया तो तो वीजी जैसे मैंने नेधर स्टर क्लिक किया खतम बाइबाई टाटा गुडबाई गया और मैंने थोड़ी बहुत माइनिंग किया और मैं घर पर आगे घर पर आके मैंने सब ब्लोक्स क्राफ्ट कर लिए बहुत लंबा पार्ट हो जाएगा मैं नहीं दिखा पाँगा और मैं डायम इजिली जदा कोई प्रोब्लम नहीं होगी और जल्दी हो गया प्लेस जादू सारे डामेंड्स प्लेस होगे और हाँ लेवल पूरा फॉर का है ऐसा मत सुदने कि यार बीच में गायक कर दिया नहीं मैं दिखा देता हूं देख लो अंदर ओके और लेवल फॉर जो होता है न वो बीच में मतलब कि पूरे सारी जो होती है न इफेक्ट सारे अनलोक हो जाते है देखे लिए तो यह था मेरा कहानी डाइमंड बीकन बनाने की जो कि बहुत इजी था हाँ इजी था ज्यादा हार्ड भी नीत था क्योंकि लास्ट के कुछी ब्लोक बाकी थे वह भी मैंने म पताना पता कैसी लगी हो रहा है थैंक्स वोचेंग अगर यहां तक देख रहे हो और लाइक और सब्सक्राइब कर दे रहा है बाइबाइब और हाँ मैंने तो वो दिखाया है नहीं कि मेरे को और कितना लूट मिला माइनिंग करने से देखो अलमस्ट सलकर भरके और मिला